आप सुनने जा रहे हैं ernest hemingway की लिखी कहानी क्रांतिकारी, the revolutionist, सन 1919। वह इटली में रेल से सफर कर रहा था। पार्टी हेडक्वार्टर से वह मोम जामे का एक चौकोर टुकड़ा लाया था, जिस पर पक्के रंग से लिखा हुआ था कि बुडापेस्ट में इस साथी ने गोरों के बहुत अत्याचार सहे हैं। साथियों से अपील है कि वे हर तरह से इसकी मदद करें। टिकट की जगह वह इसका इस्तेमाल कर रहा था। वह युवक बहुत ही शर्मीला और चुप्पा था। टिकट बाबू उतरते तो अगले को बता जाते। उसके पास पैसे नहीं थे। वे उसे चोरी छिपे खाना भी खिला देते। वह इटली देखकर बहुत प्रसन्न था। बड़ा सुंदर देश है, वह कहता। लोग बड़े भले हैं। वह कई शहर और बहुत से चित्रों को देख चुका था। ग्योटो, मसाचियो और प्योरा डेला फ्रांसिस्का की प्रतिलिपियां भी उसने खरीदी थीं, जिन्हें वह अवंती के एक अंक में लपेटे घूम रहा था। मातेंगना उसे पसंद नहीं आया। वह बोलाना आया तो मैं उसे रोमाना साथ ले गया। मुझे एक से मिलना था। वह सफर मजे का रहा। सितंबर शुरू के खुशनुमा दिन थे। वह मग्यारी और बहुत ही झेपू था। होर्ती के लोग उससे अच्छी तरह पेश नहीं आए थे। कुछ जिक्र उसने किया था। हंगरी के बावजूद उसका पूरा विश्वास एक विश्व क्रांति में था। इटली में आंदोलन का क्या हाल है, उसने पूछा। बहुत बुरा, मैंने कहा, पर यहां चलेगा खूब। वह बोला, यह सब कुछ है। यही अकेला देश है जिसके बारे में किसी को भी संदेह नहीं है। सब यहीं से शुरू होगा। मैं कुछ नहीं बोला। बोलोना से वह विदा हुआ। वहां से रेल से वह मिलान के लिए गया। मिलान से आओस्ता और वहां से उसे पैदल पैदल दर्रा पार करके स्विट्जरलैंड पहुंचना था। मिलान के वे श्री व श्रीमती मातेंगना का जिक्र मैंने किया। उन्हें छोड़िए, उसने झेपते हुए कहा कि वे उसे जचे नहीं। मिलान के साथियों और खाना खाने की जगहों के पते मैंने उसे दे दिए। उसने मुझे धन्यवाद दिया, पर उसके दिमाग में दर्रा पार करके आगे जाने की बात समाई हुई थी। मौसम ठीक रहते रहते वह दर्रा पार कर लेना चाहता था। उसके बारे में मुझे अंतिम खबर यही मिली कि स्विजो ने उसे साइन के पास पकड़कर उसे जेल में डाल दिया है। दोस्तों, ये थी पूरी कहानी। आप सुन रहे थे ernest hemingway की लिखी कहानी क्रांतिकारी।